बिहार की पहली semi high speed train वंदे भारत जो की पतना से चलकर राची तक जाएगी हम सभी को इसके उटगाटन का इंतिजार है यानि कि 27 जून से इसे हरीजंडी दिखाए जाएगी तो हम सभी के मन में एक प्रस्न जरूर उट रहा है क्या कि इस ट्रेन का खिराया क्या होगा पतना स से राची जाने वालों की या फिर राची से पतना आने वालों के लिए इसकी खिराये क्या होगी और साथ ही इसमें क्या-क्या फैसिलिटी प्रोबाइड के जाएगी ये तो तय है कि वंदे भारत एक्सप्रेस 27 जून से चलनी है पर इससे जुड़े बहुत सरी सवाल हम सभ बिहार को भी मिलने वाला है पतना और राची के बीच चलने वाली सेमी हाइस्पेड ट्रेन को 27 उनको हरीजंडर दिखाए जाएगी ट्रेन के दो ट्रायल रॉन पूरे हो चुके हैं दोनों ट्रायल रॉन के दोरान दो से तीन जगा ट्रैक पर जानवर आ गये सुत्रों का पतावा है कि नियमित परिचालन से पहले एक और ट्रायल रॉन किया जाना है इस बीच ट्रेन के अधिकारिक रूप से चलने का सेड्यूल त्यार हो गया है जल्द इसके बारे में भी रेलवे की तरप से अधिकारिक जानकारी दे दी जाएगी सुत्रों ने बताया है कि ट् पत्या से 3.55 बजे चलकर राची 4.15 पर चलकर रात 10.10 बजे पत्ना पहुंच जाएगी पत्ना से राची के बीच की 385 किलोमेटर के दूरी को तैय करने में ट्रेन को करीब 6 घंटे 15 मिट का समय लगेगा इसे साब से ट्रेन का आस्थन रप्तार 61 किलोमेटर 30 घंटा की होग पत्ना से राची के सफर के लिए यात्रियों को एक्जिक्यूटिव क्लास में 1760 रुपए और चेयर कार के लिए 890 रुपए का भुगतान करना होगा ट्रेन के किराये में कैटरिंग का रासी नहीं जोड़ा गया है यात्री अगर चाहे तो अपने एक्छा के नुजार भुगतान करके खाना या नास्ता ओडर कर सकते हैं ट्रेन में दो लोको पाइलट के साथ 530 यात्रियों की यात्रा करने के चंता होगी आपको पता देख फिलाल देश भर में अलग लग रूट पर 18 वंदे भारत एक्सप्रेस चल रही है पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का उट गाटन 2019 में नई दिल्ली कानपुर इलाबाद वारनसी मार्क पर किया गया था दोस्तो आज के इस वीडियों बस इतना ही जल मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ जय हिन जय भारत